Hello everyone, welcome back you all to my another new video. मेरा नाम है वैपुल और आप देख रहे हैं Trade smartly. तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बहुत ही बढ़िया शेयर्स देखने वाले हैं और उसके साथ मैं आपको एक बढ़िया Multi year breakout stock भी देने वाला हूँ। इस शेयर ने 13 साल का ब्रेकआउट दिया है और इस शेयर के बारे में और उसके साथ ही जो भी शेयर्स मैं आपको बताऊंगा उसके लेवल्स और टारगेट्स को भी हम डिटेल में समझने वाले हैं। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं।
तो दोस्तों आज मैं लेकर आया हूँ आपके लिए एक बहुत ही बेहतर स्टॉक्स जिसमें आपको अच्छा खासा रिटर्न मिल सकता है। और आज मैं आपको ऐसा Multi year breakout stock भी बताने वाला हूँ जिसने 13 इयर्स का ब्रेकआउट दिया है दोस्तों। जी हाँ, 13 इयर्स का ब्रेकआउट। तो चलिए अभी हम वो सीधे स्टॉक्स की तरफ चलते हैं। तो ये है आज के स्टॉक्स जो मैं आपको बताने वाला हूँ। और इससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो पिछले टाइम मैंने स्टॉक्स रिकमेंड किए थे उन्होंने बहुत ही अच्छा परफॉर्म किया है और सारे टारगेट्स अचीव हो चुके हैं। तो अभी मैं वो स्टॉक्स बताऊंगा आपको जो कि BPCL भी मैंने बताया था पिछले बार कि यहाँ पर इस पैटर्न में ये ट्रेड कर रहा था असेंडिंग ट्रायंगल में डेली टाइम फ्रेम पर, आप देख सकते हैं यहाँ पर। और कुछ 464 लेवल पर मैंने ये रिकमेंड किया था जो ये रेड लाइन है, और मैंने टारगेट दिया था 480 का फर्स्ट टारगेट। तो आप देख सकते हैं कि वो सक्सेसफुली अचीव हो चुका है आज और अभी ये इसके ऊपर भी ट्रेड कर रहा है, तो इसके भी लेवल्स मैं आपको बताने वाला हूँ। और ICICI Lombard भी मैंने आपको बताया था, वो भी स्टॉक बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रहा है और उसका भी पहला टारगेट अचीव हो चुका है। और M&M financial ने भी बहुत ही अच्छे तरीके से परफॉर्म किया था, उसका चार्ट मैं आपको दिखाना चाहूँगा यहाँ पर। तो ये M&M financial का चार्ट है दोस्तों। तो यहाँ पर मैंने फॉलिंग वेज चैनल का पैटर्न का ब्रेकआउट हुआ था यहाँ पर, और ये मैंने आपको करीब 156 के करीब रिकमेंड किया था क्योंकि यहाँ पर हमें क्लियरली एक ब्रेकआउट दिख रहा था। और मैंने आपको 163 का फर्स्ट टारगेट बताया था और वो सक्सेसफुली अचीव हो चुका है थर्सडे को, और अभी ये इसके ऊपर ट्रेड कर रहा है और सेकेंड टारगेट की तरफ अभी ये जा सकता है जो कि है 172। तो आप देख सकते हैं कि जो भी स्टॉक्स मैंने आपको बताए थे लास्ट टाइम वो सारे बहुत ही अच्छे तरीके से परफॉर्म कर रहे हैं। और TCS भी मैंने आपको बहुत ही पहले बताया था, वो भी स्टॉक बहुत ही अच्छे तरीके से परफॉर्म कर रहा है जो कि 400 पॉइंट ऊपर चला गया है दोस्तों। 3400 को मैंने रिकमेंड किया था और वो आज 3700 के ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो चलिए हम बिना टाइम वेस्ट किए हुए आज के बढ़िया ब्रेकआउट शेयर्स देखते हैं जो कि है BPCL। पिछले बार भी मैंने आपको ये बताया था शेयर, फिर से बता रहा हूँ क्योंकि इसमें एक बहुत ही बढ़िया ब्रेकआउट हुआ है फिर से, जो कि है करीब 10 मंथ्स का ब्रेकआउट है दोस्तों। बहुत ही बढ़िया ब्रेकआउट है, मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो अगर आप यहाँ पर BPCL के चार्ट को देखते हो तो हमें यहाँ पर एक बड़ा असेंडिंग ट्रायंगल फॉर्मेशन दिख रहा है दोस्तों, और इसका ब्रेकआउट कम से कम 10 महीनों के बाद हुआ है दोस्तों, जो कि इस कैंडल ने किया है, रिसेंट कैंडल, फ्राइडे की कैंडल।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो 480 का रेजिस्टेंस था, जो ये मैंने वॉयलेट लाइन मार्क किया है यहाँ पर, तो एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस था दोस्तों। बहुत महीनों से ये रेजिस्टेंस चल रहा था और इसका फाइनली ब्रेकआउट हो चुका है, आप यहाँ पर देख सकते हैं क्लियरली। तो अभी यहाँ पर हमें टारगेट क्या मिल रहा है, इसका टारगेट, फर्स्ट टारगेट जो होगा दोस्तों वो होगा करीब 520 के पास, क्योंकि 520 इसका एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है जो कि हमें यहाँ पर वीकली टाइम फ्रेम पर अगर हम इसको कन्वर्ट कर देते हैं और देखते हैं चार्ट को, तो यहाँ पर हमें समझ में आएगा कि जो पिछला हाई था यहाँ पर वो 520 के पास है। 520, 510 ये स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस जोन है। तो आपको यहाँ पर एंटर करने के बाद आपको 520 का टारगेट सेट करना है, फर्स्ट टारगेट। और अगर 520 का भी अगर ब्रेकआउट हो जाता है दोस्तों तो आपका टारगेट आपको शिफ्ट करना है 540 की तरफ। ये आपका फर्स्ट टारगेट हो गया 520 का, और सेकंड टारगेट जो है वो होगा 540 के पास, वो आपका सेकंड टारगेट रहेगा दोस्तों। तो ये हो गए टारगेट्स, और आपको अपना स्टॉप लॉस अभी यहाँ पर 460 के पास रखना है दोस्तों, जो कि ये लेवल है, ये जो वायलेट लाइन है ये आपका स्टॉप लॉस है, और एंट्री पॉइंट आपका 486 के ऊपर रहेगा, 486 यानी कि इस कैंडल के हाई के ऊपर अगर मंडे को शो करता है तो आपको इसमें एंटर करना है, और टारगेट 520 और 540। तो ये हो गए BPCL के लेवल्स और टारगेट, और ये बहुत ही बड़ा ब्रेकआउट है दोस्तों। तो चलिए अभी हम दूसरा स्टॉक देखते हैं जो कि है HDFC life. फिलहाल लाइफ इंश्योरेंस स्टॉक सारे बुलिश हैं और इसका भी बहुत ही अच्छा ब्रेकआउट हुआ है। इसका भी करंट मार्केट प्राइस चल रहा है 734। तो अगर हम इसका चार्ट देखते हैं तो यहाँ पर हमें एक ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट दिख रहा है दोस्तों। ये वीकली टाइम फ्रेम पर मैंने सेट किया हुआ है चार्ट। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बहुत ही लंबा कंसोलिडेशन होने के बाद एक बहुत ही बढ़िया तरीके से ब्रेकआउट दिया है इस कैंडल ने। तो अगर हम इसको डेली टाइम फ्रेम पर कन्वर्ट कर देते हैं तो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है कि करंटली यहाँ पर एक स्मॉल बेयरिश कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है, और इसका भी जो ब्रेकआउट हुआ है ना दोस्तों वो 6 महीने का ब्रेकआउट हुआ है दोस्तों। आप देख सकते हैं यहाँ पर मार्च से ये कंसोलिडेट कर रहा था इस लेवल पे 668 इसका एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था जो कि ये वायलेट लाइन है, और ऊपर से यहाँ पर ट्रेंड लाइन आपको दिख रहा होगा जो कि दो बार यहाँ पर रेजिस्टेंस ले चुका था स्टॉक। तो इसका ब्रेकआउट हुआ है फिलहाल, और यहाँ पर एक स्मॉल कैंडल का फॉर्मेशन भी हुआ है। तो आपको यहाँ पर एंटर तभी करना है दोस्तों जब ये 760 को पार करेगा ऊपर की तरफ, क्योंकि जो पिछला कैंडल था इसका, जो ये बड़ा ग्रीन कैंडल है, इसका हाई 780 और इसका क्लोजिंग प्राइस जो है वो 760 था। तो जब ये 760 के ऊपर जाएगा तब आपको इसमें एंटर करना है, और आपका यहाँ पर टारगेट 800 के पास रहेगा जो कि ये लेवल है, क्योंकि इसका जो फर्स्ट स्विंग हाई था इस पैटर्न का, आप देख सकते हैं कि ये इसका एक फर्स्ट स्विंग हाई था, इसका लेंथ, ये आपका टारगेट रहेगा यहाँ पर, और ये 800 आपको बता रहा है टारगेट। तो हमें यहाँ पर टारगेट सेट करना है हमारा 800 के पास, सिंपल। और जो हमारा स्टॉप लॉस रहेगा यहाँ पर वो होगा करीब 720 के पास, जो कि ये लेवल है, ये आपका स्टॉप लॉस रहेगा।
720 का, क्योंकि ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है और ये आपका एक स्ट्रॉन्ग स्टॉप लॉस लेवल भी होगा। तो अभी हम देखते हैं सबसे स्पेशल स्टॉक जो कि है bhartiairtel. ये स्टॉक ने एक बहुत ही बढ़िया Multi Year Breakout दिया है दोस्तों, जो कि 13 साल का ब्रेकआउट था दोस्तों। तो इसका चार्ट हम देखते हैं पहले। अभी इसका करंट मार्केट प्राइस चल रहा है 657 रुपीज़ और ये स्टॉक ने बहुत ही अच्छा परफॉर्म किया है। ये स्टॉक मैंने आपको काफ़ी बार रिकमेंड भी किया था पिछले बार, क्योंकि इसका एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल फॉर्मेशन का ब्रेकआउट हुआ था डेली टाइम फ्रेम पर, जो कि 6 महीने का था, और इसको मैंने 550 लेवल पर रिकमेंड किया था और ये अभी 650 के पास ट्रेड कर रहा है दोस्तों। और ये मेरे सारे टारगेट्स थे ब्लैक लाइंस, ये सारे अचीव हो चुके हैं और इसने एक बहुत ही बढ़िया मल्टी ईयर रेजिस्टेंस भी ब्रेकआउट कर दिया है। उसके लिए मैं इसको मंथली टाइम फ्रेम पर कन्वर्ट कर देता हूँ, जिससे आपको समझ में आएगा कि इसका कितने साल का ब्रेकआउट है। तो यहाँ पर जो येलो लाइन मैंने मार्क किया है आप देख सकते हैं, जो कि 2006 से चल रहा है ये ट्रेंड। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये bhartiairtel stock साइडवेज कम से कम 13 ईयर्स तक चल रहा था और इसका ब्रेकआउट यहाँ पर इस स्ट्रॉन्ग कैंडल ने किया, जो कि ये कैंडल था। सारे ड्राइंग्स हटवा देता हूँ मैं, जिससे आपको क्लियरली दिखाई देगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये ग्रीन कैंडल ने बहुत ही बढ़िया तरीके से ब्रेकआउट दिया था और इसमें आप अभी एंटर कर सकते हैं क्योंकि इसका बहुत ही बढ़िया तरीके से ब्रेकआउट हुआ है। तो ये है Multi Year Breakout stock और इसमें एंटर करने के बाद आपको जो स्टॉप लॉस रखना है दोस्तों अपना, वो इसी पैटर्न के रेजिस्टेंस पर होगा, क्योंकि ये अभी एक स्ट्रॉन्ग स्टॉप लॉस और स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन की तरह एक्ट करेगा। ये आपका एक स्टॉप लॉस होगा जो कि है करीब 580 के पास और यहाँ पर आपका टारगेट काफ़ी बड़ा हो सकता है क्योंकि ये एक Multi Year Breakout stock है। और एक बात दोस्तों, मैं हमेशा लाइव breakout stocks अपलोड करता रहता हूँ मेरे ट्विटर पर, तो आप वहाँ पर जाके भी बेनिफिट उठा सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन पे गिवन है। तो ये थे आज के बढ़िया ब्रेकआउट शेयर्स और Multi Year Breakout stock भी मैंने आपको बताया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।